10 अगस 2017 में पूरो मुख्यमंत्री वीरवदर सिंग द्वारा बिलासपूर में अंदे रास्टे स्तर के ओडिटोरियूम के अदार्शिला रखी गई थी जिसको लेकर 12 करोड की दनराशी P.W.D. बिवाग को जारी की गई थी अगर आज तक इस दिशा में कोई ठोस कदम नहीं उठाया गया है बलकि बर्तवान B.J.P. सरकार के कारेकाल में इस ओडिटोरियूम को मंडी शिफ्ट किया जा रहा है ये कहना है ब्लास्पू से कॉंगरिस पार्टे के पूरु बिदायत और जिला कॉंगरिस केमेटे के अधिक्ष बंबठा कुरका 10 अगस्त 2017 में पूर्बुख्य मंत्री बिर्बदर सिंग द्वारा बिलास्पूर में अंतरास्ट्रिय स्तर के ओडिटोरियूम की अधार शीला रखी गई थी जिसको लेकर 12 करोड की धनराशे P.W.D. विभाग को जारी की गई थी अगर आज तक इस दिशा में कोई ठोस कदम नहीं उठाया गया है बलकि बर्तमान बीजेपी सरकार के कारेकाल में इस ओडिटोरियूम को मंडी शिफ्ट किया जा रहा है ये कहना है बिलासपूर से कॉंग्रेस पार्टी के पूर बिधायक और जिला कॉंग्रेस कमेटी के अध्यक्ष बंबर ठाकूर का बिलासपूर के सरकीट हाउस में एक प्रेसवार्दा के दुरान बंबर ठाकों ने परदे सरकार पर बिलासपुर के साथ अंदे की करने का आरोप लगाया है जिसके चलते अंतर रास्ट्रिय और डिटोरियम निर्वान की दिशा में कोई भी कदम ना उठाने और इसे मंडी शिफ्ट करने की बात कही है साथ ही बंबर ठाकों ने पूरे मामले को लेकर पूर्फ केंद्रिय मंत्री और पीजेपी के रास्ट्रियर कारेकारी अध्यक्ष जेपी नड़ा से मामले का संग्यान लेने की भी अपेल की है पही मीडिया से बात चीत करते हुए बंबर ठाकों ने आगामी एक सप्ता के बीदर इस दिशा में परदेश सरकार द्वारा कोई ठोस कदम ना उठाये जाने पर कॉंग्रेस पार्टी कारेकरताओं के साथ मिलकर बिलासपुर की सडकों पर उतरकर धरना परदर्शन करनी की चेताबनी भी दी है को मिले और उन अधिकारियों के खलाब कारवाई हो जिन्होंने तीन वर्सों से बारा क्रोडर के उपर उंडली मारकर के जो बैठे हैं उन अधिकारियों के खलाब भी कारवाई हो उनको भी शेत किये जाए एडिटोरियम अंतराश्ची अस्तरका विलास्वर के अंदर बनेगा और यह बारा करोडर के पीड़ोडी डिपार्डमेंट के पास दस अगस्त दो जागरस्तारा से अभी तक कर लंबीत बड़ा है और जिसका भ्याज भे करीव आठता सलाह कर गए मिने का अबलता है भारती जन्ता पार्टी की सरकार कि इतने बड़े अंतराश्ची अस्तर का जो हम स्टेडियम बनाने जा रहे हैं उसको लेकर के बिलकुल अधासीन रविया अपने हुए है